हेलो, लास्ट वीडियो में हमने क्या देखा था, एक बार फिर से चलेंगे हम हमारे W3Schools पे और हम कर रहे हैं SQL. SQL में MySQL functions, MySQL string functions हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। MySQL numeric functions भी हम कवर कर चुके हैं। जिसने अभी तक स्ट्रिंग फंक्शंस और न्यूमेरिक फंक्शंस नहीं देखे हैं तो आप पहले वो देख सकते हैं। इस वीडियो में हमें स्टार्ट करना है MySQL date functions, और उसमें से सबसे पहला जो डेट फंक्शन है वो है ADDATE Function. क्या होता है एक बार इसको देखते हैं। MySQL add date function definition देखते हैं एक बार इसकी। The add date function adds a time slash date, या तो टाइम या डेट इंटरवल एक हिस्सा होगा जो हम ऐड करेंगे किसके अंदर, एक डेट के अंदर, और उसके बाद हम बाद में फाइनली जो हमें मिलेगा वो एक डेट ही मिलेगी। ठीक है, ADDATE Function क्या करता है, या तो टाइम का इंटरवल या फिर डेट का इंटरवल। ठीक है, कोई एक हिस्सा होगा या कोई वैल्यू होगी। ठीक है, या तो टाइम वैल्यू होगी या फिर डेट की वैल्यू होगी जो हम ऐड करेंगे किसी एक पर्टिकुलर डेट के अंदर, और बाद में फाइनली हमें क्या मिलेगा, ऐड करने के बाद एक डेट मिलेगी। यही क्या हमारा ADDATE Function. और भी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएंगी जैसे ही आप एग्जांपल देखोगे। आगे देखते हैं, एक बार सिंटेक्स देखते हैं इसका क्या बोलता है। ADDATE, ठीक है, पैरेंथेसिस स्टार्ट, पहला पैरामीटर है डेट, जो भी ओरिजिनल डेट है जिसके अंदर हमें एडिशन करवानी है। ठीक है, जिसमें हम या तो डेट जो कोई भी इंटरवल होगा या तो टाइम की वैल्यू हम इस डेट के अंदर एंटर करेंगे, ऐड करेंगे, या फिर कोई भी कोई भी मीन्स टाइम इंटरवल या फिर डेट इंटरवल किसी में इसी में ऐड होना है। और बाद में जब ये पूरा रिटर्न करेगा वो क्या करेगा, एक डेट रिटर्न करेगा। ठीक है, तो ओरिजिनल डेट हम यहाँ लिखेंगे, कॉमा इंटरवल, ठीक है, और उसके बाद ये क्या है, इंटरवल एक कीवर्ड है, और यहाँ पे लिखेंगे उसकी वैल्यू। ये वैल्यू क्या है, पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है। ये ही वैल्यू इस डेट के अंदर एडिशन होके बाद में, और यहाँ पे क्या लिखा है देखो, सबसे लास्ट में लिखा है ऐड यूनिट। ये क्या है, हमें बताना पड़ेगा कि जो ये वैल्यू लिखी गई है यहाँ पे ये कैसी है, ये टाइम है या डेट है, मंथ है, क्या है, कुछ भी मतलब जो भी है उसका ऐड यूनिट वो किस टाइप की यूनिट है, तो ये हमें बताना पड़ेगा। और उसके बाद हम क्या करेंगे, पैरेंथेसिस क्लोज करेंगे। तो सिंटेक्स ये किसका है, ADDATE Function का सिंटेक्स है। ADDATE Function को हम दो तरीके से कॉल कर सकते हैं। दूसरा कैसे है, ADDATE parenthesis और पहला पैरामीटर डेट कोमा डेज। ठीक है, इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसको कॉल कर सकते हैं। ये है पैरामीटर, ये है हमारा है सिंटेक्स टू। पैरामीटर्स वैल्यूज देख लेते हैं एक बार किस तरीके से ये ले रहा है। देखो जो हमारा डेट पैरामीटर है, ये डेट है जो भी, इसको क्या है लिखना है हमें, जिस डेट को हमें मॉडिफाई करवाना है वो वाला ओरिजिनल डेट यहाँ पे एंटर होगा। ठीक है, उसके बाद जो हमारा सेकंड है, जैसे इन्होंने डेज लिख रखा है, मीन्स नंबर ऑफ डेज जितने भी एंटर करवाने हैं हमें, ऐड करवाने हैं इस डेट के अंदर हमें यहाँ लिखने हैं, जो कि हमारा सिंटेक्स नंबर टू है। और एक और पैरामीटर में क्या बोलता है, वैल्यू, जो भी, ये भी क्या है, एक वैल्यू रहेगी। कैसी वैल्यू, टाइम या फिर डेट इंटरवल, जिसको हमें किस में ऐड करवाना है, इस डेट के अंदर, ओरिजिनल डेट जिसे हमें मॉडिफाई करवाना है उसके अंदर एडिशन हो गई, वो वैल्यू हमें यहाँ डालनी है, ठीक है। और ये क्या हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, ठीक है। ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी जैसे ही हम एग्जाम्पल देखेंगे। और लास्ट जो हमारा है ऐड यूनिट, मीन्स हमें इस वैल्यू की बतानी पड़ेगी कि वो टाइम वाला है क्या है। देखो यहाँ पे ये रिक्वायर्ड रहेगा, type of the interval to add, means किस टाइप का इंटरवल हमें ऐड करना है। वो माइक्रो सेकंड्स भी हो सकती हैं, वो सेकंड भी है, मिनट देखो, आवर्स हम कर सकते हैं, डे कर सकते हैं, week, month, quarter, year, second, micro second, minute, micro second, minute second, hour micro second, hour second, hour minute, day micro second, day second, day minute, day hour, year, month. ये सारे के सारे जोन सा भी हमें यहाँ पे यूनिट ऐड करवानी बतानी पड़ेगी। जैसे कि मीन्स सिक्सटी, सिक्सटी मीन्स सिक्सटी, और मैं यूनिट लेता हूँ सेकंड्स, मीन्स इस डेट के अंदर सिक्सटी सेकंड ऐड कर दीजिए, तब ये हम जब भी इसको पढ़ेंगे तो इस तरीके से होगा, ठीक है। मान लो मेरे को एक मिनट ऐड करवाना है, हम तो एक मिनट यहाँ लिखेंगे, मिनट लिखेंगे, यहाँ पे वन लिखेंगे, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल देखो, अभी एग्जाम्पल से और चीज़ें अच्छे से क्लियर होंगे। एग्जाम्पल देखो, सबसे पहले क्या कह रहा है, ऐड कर दीजिए, add ten days to a date and return the date, ठीक है। दस दिन डेट के अंदर ऐड कर दो, ये डेट इसने दिए हैं। और देखो इंटरवल इसने कीवर्ड लगाया है, और सबसे पहला पैरामीटर जो ये बता रहा है वैल्यू का, ये वैल्यू दस दिन है ऐड करवाने हैं। और लास्ट में जो हमारा था ऐड यूनिट, तो उसमें क्या लिख दिया है, डे लिख दिया। इस डेट के अंदर दस दिन ऐड कर दीजिए, और उसके बाद हमें क्या मिलेगी, एक डेट ही मिलेगी रिटर्न होके, और ये एडिशन हो जाएगा। एग्जाम्पल देखो, ठीक है, ये हमारा फंक्शन, पहला पैरामीटर डेट, वैल्यू और डेट टाइप, जिस हिसाब से हमें लिखना है ऐड यूनिट, ठीक है। और ये देखो इसको हम करते हैं ऐड, ये है सत-, दो हज़ार सत्रह छः पंद्रह थे, ठीक है, और इसमें दस दिन ऐड कर दिए, कितने हो गए, पच्चीस। तो हमारी डेट आ गई, नई डेट आ गई, दस दिन इसमें क्या हो गए, ऐड हो गए। तो यही क्या है, ADDATE Function. और एग्जांपल देख, देखते हैं इन्होंने जो दे रखे हैं, पंद्रह मिनट ऐड करने हैं टू ए डेट, इस डेट के अंदर, और उसके बाद हमें क्या करना है, डेट को रिटर्न करना है। एग्जाम्पल देखो, ये डेट इन्होंने दे दी है और इंक्लूडिंग किसके साथ दी है, जो हमारा टाइम कंपोनेंट है उसके साथ, मीन्स घंटे भी दे दिए हैं, मिनट भी दे दिए और सेकंड भी दे दिए हैं। क्यों? क्योंकि हमें पंद्रह मिनट ऐड करवाने हैं, तभी तो पता चलेगा। नौ चौंतीस में हम क्या करेंगे, पंद्रह मिनट ऐड करेंगे, ठीक है, और सारी की सारी डेट हमारी नई डेट मिलेगी हमें। देखो नौ चौंतीस का क्या होगा, नौ उनचास इक्कीस, ठीक है, तो पंद्रह मिनट क्या कर दिया हमने, इसमें एडिशन कर दिया है। किसके फंक्शन की वजह से, ADDDATE Function की वजह से। अभी देखो सब्ट्रैक्ट करना तीन घंटे इस डेट के अंदर से, और उसके बाद हमें क्या करनी है, डेट रिटर्न करनी है। तो वही है सेम चीज़ें, माइनस तीन घंटा हम लिखेंगे और ये डेट है, और जिसमें टाइम की बात आएगी ना उसमें हम कंप्लीट डेट लिखेंगे इंक्लूडिंग द टाइम कंपोनेंट, ठीक है। तो ये देखो हमारी डेट और ये तीन घंटे हमें क्या करने हैं, सब्ट्रैक्ट करने हैं। नौ चौंतीस में से अब तीन घंटे सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे तो कितने आ जाएंगे, छः चौंतीस, ठीक है। तो ये देखो हमारे छः चौंतीस, बाकी तो ये पूरा का पूरा क्या है, टाइम है, इंक्लूडिंग टाइम कंपोनेंट, पूरी की पूरी डेट है वो। उसके बाद देखो सब्ट्रैक्ट करना है two months to a date, इसमें से दो महीने घटाने हैं हमें और रिटर्न करने हैं उसके बाद डेट। तो देखो इसको, ये हमारे डे है और मंथ कहाँ पे, यहाँ पे है मंथ, तो ये क्या हो जाएगा, दो महीने सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। इसको देख लो एक बार, दो हज़ार सत्रह चार हो गया, यहाँ पे कितना था, छः था। तो मंथ घटाने हैं, जोड़ने हैं, कोई भी सेकंड है, जोन सी यूनिट हमें चाहिए है उसके हिसाब से लास्ट में ये यूनिट डाल दो, और जितनी वैल्यू हमें सब्ट्रैक्ट ऐड करनी है वो इस तरीके से हम कर सकते हैं, और हम डेट के साथ खेल सकते हैं इस तरीके से, जोन से भी आपको चीज़ें चाहिए। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे ऐड टाइम फंक्शन क्या होता है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. जय हिंद, जय भारत।